नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएँगे आज रात्रि को राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, कहाँ कहाँ पे बारिश होने की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएँगे 8 जुलाई को राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम और कहाँ कहाँ पे बारिश होने की संभावना भारतीय मौसम विभाग और राजस्थान मौसम विभाग ने जताई है। यहाँ पे सही और सटीक जानकारी दी जाती है, तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। किसान भाइयों, आज दोपहर का मौसम बुलेटिन समय अभाव के कारण मैं लेकर नहीं आ पाया, तो इस वीडियो में अपन विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले देखिए अभी की लाइव सैटेलाइट तस्वीर, जिसमें राजस्थान के कई सारे भागों में बारिश की गतिविधियां हो रही हैं, जिसमें जोधपुर, बाड़मेर और कुछ जैसलमेर के भाग है, यहाँ पे बारिश की गतिविधियां देखने को मिल रही हैं। वही आज रात्रि को बाड़मेर के कई सारे भागों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। वही जैसलमेर और जोधपुर के भागों में भी जहाँ पे बारिश नहीं हुई है वहाँ पे भी बारिश की गतिविधियाँ आज देखने को मिलने वाली हैं। वही बीकानेर के भी कुछ दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी भाग रहेंगे, यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं। वही पाली शहर और इसके आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ सोजत, रानीबाली, फालना के आसपास के क्षेत्रों में भी आज बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। अभी भी कुछ स्थानों पर हैं बारिश की गतिविधियाँ हो रही हैं। वही भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, कोटा बूंदी, बारां, झालावाड़ के भागों में भी आज रात्रि को बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। नागौर के भी कई सारे भागों में अभी बारिश की गतिविधियां हो रही हैं। वही कई सारे स्थानों पे हैं आगामी दो से तीन घंटों के अंदर बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली है। वही अजमेर के भी कुछ स्थानों पे हैं आगामी दो से तीन घंटों के अंदर बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। वही आज शाम को भी कई सारे स्थानों पर है बारिश की गतिविधियां देखने को मिली हैं। वही सवाई माधोपुर और दौसा के भागों में भी आज रात्रि को बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। वही गंगानगर, हनुमानगढ़ के भागों में है बादलों की आवाजाही बनी रहेगी, यहाँ पे कहीं पे भी ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं बन रही है। वही जालोर, सिरोही और पाली के भागों में कुछ उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, राजसमंद के भागों में है बादलों की आवाजाही बनी रहेगी और चुटपुट है वो बारिश होने की संभावना रहेगी। कुछ स्थानों पे है हल्की से मध्यम तो कुछ स्थानों पे तेज आंधी तूफान के साथ में बारिश की गतिविधियाँ आज रात्रि को देखने को मिल सकती है। आइए जानते हैं आठ जुलाई को कहाँ कहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, आठ जुलाई को राजस्थान के कई सारे भागों में है बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी, जिसमें जोधपुर संभाग के बाड़मेर में भारी से अति भारी बारिश की संभावना है मौसम विभाग ने जताई है, जिसमें बालोतरा, पचपदरा, सिवाना से लेके गडरा रोड, धोरीमन्ना, बाकासर के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ बाड़मेर शहर शिव के आसपास के क्षेत्र हैं, धोरीमन्ना और साथ ही चौहटन के आसपास के क्षेत्रों में है भारी से अति भारी बारिश की संभावना रहेगी। वहीं जालोर के समस्त भागों पर है खंड बारिश की संभावना रहेगी। जैसलमेर के भागों में भी खंड बारिश की संभावना रहेगी। वही जोधपुर के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी भाग हैं, यहाँ पे कुछ स्थानों पे है मूसलाधार बारिश की संभावना रहेगी। वही जोधपुर के उत्तरी भाग है, यहाँ पे हल्की से मध्यम खंड बारिश की संभावना रहेगी। वहीं उदयपुर संभाग में भी भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी, जिसमें उदयपुर शहर से लेके राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा के भाग रहेंगे, कुछ प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के भाग रहेंगे। यहाँ पे कुछ स्थानों पे हैं अति भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। वहीं कुछ स्थानों पे हल्की से मध्यम खंड बारिश की संभावना रहेगी। वहीं कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ के भागों में भी कल बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, ट्रफ रेखा है वो उत्तरायण होने लगी है, तो इस कारण से अब उत्तरी राजस्थान के भागों में भी बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी, जिसमें बीकानेर संभाग, जयपुर संभाग, वही अजमेर संभाग के भाग हैं, कुछ भरतपुर संभाग के भाग हैं, यहाँ पे भी कल से बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। वही आगामी 36 से लेकर 48 घंटों के अंदर यहाँ पे कई सारे स्थानों पे हैं भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ भी देखने को मिलने वाली है। उनके बारे में भी आगामी मौसम बुलेटिन में आपको बताया जाएगा। अभी के ताज़ा मौसमी आकलन के हिसाब से आगामी 8 जुलाई को राजस्थान के उदयपुर और जोधपुर संभाग और कुछ कोटा संभाग, अजमेर संभाग के दक्षिणी भाग है, यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। वहीं कई सारे स्थानों पे हल्की से मध्यम खंड बारिश की संभावना रहेगी। बाकी विस्तारित रूप है वो सुबह के मौसम बुलेटिन में आपको बताया जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे आगे दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।